सीरियल Iss ishq ka rabb rakha की कहानी में दिलजोत बुआ इस बात से होंगी दुखी कि उसका भी मन है घर बसाने का, लेकिन वो इतना छोटा था तब, यानी कि रणवीर इतना छोटा था तब उसका घर सबने उजाड़ दिया और अब रणवीर की शादी हो रही लेकिन उसके बारे में कोई नहीं सोच रहा है। ऐसे में रणवीर जहां दिलजोत बुआ को उसकी खुशियां वापस लौटाने का वादा कर रहा है, इधर यह रणवीर और मेघला की ज़्यादा बातें हो रही हैं। इस बात से गुस्सा होकर अब अद्रिजा यहाँ पर बता देने वाली है मेघला को कि वो एडॉप्टेड चाइल्ड है और अब यहाँ ये सारी बातें सुनने के बाद आ जाएगी, यहाँ महुआ इन दोनों बहनों के बीच में खड़ी हो जाएगी। ऐसे में अब अद्रिजा सारी बदतमीजी की हदें पार कर देगी और यहाँ पर साफ-साफ ये कहती हुई मेघला के बारे में नजर आएगी अपनी माँ से कि इसे बस इतना कह दीजिए कि इतना याद रखे कि हमने इस पर एहसान किया है, इसे कंसीडर किया है और इसे और कुछ नहीं मिलने वाला, मेरे हिस्से का कुछ भी मैं इसे नहीं देने वाली हूँ। और अब यहाँ पर बार-बार मेघला कहेगी कि मैंने रणवीर को कॉल नहीं किया, बल्कि वही मुझे कॉल करके सारी बातें कर रहा है। लेकिन यहाँ पर अद्रिजा इतनी ज़्यादा सेल्फ ऑब्सेस्ड हो गई हैं कि वो सारी हदें पार कर देंगी। और महुआ जो कि हमेशा अद्रिजा का सपोर्ट करती हैं, वो भी यहाँ चुपचाप खड़ी हैं, लेकिन बीच में खड़े होने का मतलब ये, ये नहीं कि शांत हो जाओ, कुछ नहीं बोल रही। इधर अब यहाँ पर आप सभी के जो देखने वाले हैं रणवीर के बाद गुरुजी ही आप सभी की जो मेघला है उनको सपोर्ट करते नजर आएंगे और वो कहेंगे संगीत से पहले तुम अपने दिल में एक जुनून लेकर आओ अपने करियर को लेकर। ऐसे में मेघला भी कहेगी कि अब तक मैंने अपने करियर को लेकर कुछ ज़्यादा सोचा नहीं था, लेकिन अब मैंने फैसला कर लिया है कि अब से मैं जब भी गाऊंगी तो ऐसा गाऊं कि सभी के दिलों पर मेरी आवाज़ राज करे। और इस बात से मेघला के गुरुजी बहुत खुश हो जाते हैं क्योंकि अब मेघला को एक नई दिशा मिल गई है, क्योंकि परिवार तो अपना नहीं लेकिन संगीत तो उसका अपना है।